हाय फ्रेंड, मैं संध्या और आप लोग कैसे आई हूँ? आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोगों के सामने एक थ्रेडिंग का वीडियो शेयर करने जा रही हूँ, जो कि मेरी एक फ्रेंड की रिक्वेस्ट थी कि मैं थ्रेडिंग का वीडियो बनाऊँ और आप अपने बनाइए थ्रेडिंग और वीडियो को शेयर कीजिए। तो यहाँ मैंने अपने जो बाल हैं अच्छे से बाँध लिए हैं और हेयर बैंड लगा लिए ताकि जो मेरे हेयर हैं वो मतलब आगे ना आए। और मेरी थ्रेडिंग देखिए, जो बालों की ग्रोथ है वो बहुत ही ज़्यादा आ गई है। मुझे Eyebrow बना रही थी मैं, तो जब उनकी रिक्वेस्ट थी तो मैंने बोला, सोचा कि सोचा कि चलो बना देती हूँ। उनकी रिक्वेस्ट भी थी कि मैं अपनी थ्रेडिंग बना के वीडियो को शेयर करूँ। तो यहाँ मेरी जो बालों की ग्रोथ थी तो मैंने Eyebrow पेंसिल, एक नॉर्मल पेंसिल से एक शेप दिया है। जैसे हम पेंसिल Eyebrow वो फिल करते हैं वैसे मैंने एक शेप दिया है। और फिर शेप देने के बाद थोड़ा हल्का खिंचा लिया है। खिंचाने से क्या होता है, जिनको Eyebrow बनाना नहीं आती तो Eyebrow पेंसिल खिंचाने से क्या होता है कि उतने ही हेयर निकलते हैं जितने हम निकालना चाहते हैं हेयर। तो यहाँ मैंने कैंची से कट कर लिया है जो एक्स्ट्रा जो बड़े बाल थे मेरे हेयर थ्रेडिंग के। और यहाँ मैंने मशीन वाले धागे से बना रही हूँ थ्रेडिंग, और जो Eyebrow वाले धागे से नहीं बना रही हूँ, क्योंकि मैं Eyebrow वाले धागे से इसलिए नहीं बना रही हूँ क्योंकि मेरे उससे पेन होता है, दर्द होता है जो बाल हम निकालते हैं हेयर को। और जो ये मशीनी वाला धागा होता है उससे बिल्कुल ये मतलब इतना ज़्यादा मतलब दर्द नहीं होता है। जब अपने हाथ से मैं बनाती हूँ तो मैं अपने Eyebrow के लिए यही धागा यूज़ करती हूँ जो मशीन में हम यूज़ करते हैं। और जब मैं दूसरे के बनाती हूँ तो थ्रेडिंग वाला धागा यूज़ करती हूँ। तो यहाँ मुझे अपने बनानी थी तो मैंने इसलिए ये वाला धागा यूज़ किया। बहुत ही आसानी से निकल भी आते हैं और पेन बिल्कुल भी नहीं होता बनाने में। तो यहाँ देखिए मैंने जो पेंसिल खिंचाई थी, शेप दिया था पेंसिल, एक नॉर्मल पेंसिल से वही रखी थी, तो मैंने उसी से एक शेप दे दिया था। और राउंड राउंड करा है मैंने, दो मतलब धागे को तोड़ा है और दोनों पार्ट को गांठ मार लिया है धागे में, जैसे हम बांधते हैं। और मैंने यहाँ पे गांठ मारने के बाद फिर राउंड राउंड घुमाया है। तो जैसे आप देख के समझ जाइएगा, जैसे मेरे से बताने में इधर उधर हो रहा है। तो यहाँ मैंने अपने Eyebrow को बनाना शुरू कर दिया है और देख सकते हैं आप कैसे हेयर निकाल रही हूँ। और उतने में मैंने पेंसिल को खिंचा लिया था कि मुझे कितने हेयर निकालने हैं, तो उसी हिसाब से मैं निकाल रही हूँ। अगर आपको Eyebrow बनाना नहीं आता तो आप ऐसा शेप दे के अपनी थ्रेडिंग को मतलब पेंसिल खिंचा के एक शेप बना लीजिए जैसा आपको पसंद हो, जैसी आपकी Eyebrow हो। अगर आपकी Eyebrow गोल हो तो गोल में, किसी की मतलब उठी Eyebrow होती है वैसे शेप, जैसी आपकी Eyebrow हो वैसे शेप एक पेंसिल की मदद से बना लीजिए। जब आप धागा चलाइए, और मुझे इससे ज़्यादा बेटर लगता है। अगर आपको Eyebrow वाला यूज़ करना है तो आपको जिससे बेटर लगे आप उसी से बनाइए, लेकिन मैं यहाँ पे अपने लिए मशीन वाला यूज़ कर रही हूँ। इससे भी बहुत ही अच्छी Eyebrow बन जाती है। देखिए मैं आप ही लोगों के सामने बना रही हूँ और आप बहुत ही आसानी से घर पे बना भी सकते हो।
अपने हाथों से Eyebrow. अगर आप लोगों को नहीं आता तो आप इसमें देख के समझ जाइएगा कि मैं कैसे हाथ चला रही हूँ। तो यहाँ मेरी देख सकते हैं आधी जो थ्रेडिंग है वो बन गई, बहुत ही जल्दी बन गई मेरे ये Eyebrow बन जाती है, दस मिनट में मेरी Eyebrow ये बन के रेडी हो जाती हैं। मैं अपने हाथों से ही Eyebrow बनाती हूँ, मुझे अपने हाथ की जो Eyebrow है ना बनाती हूँ तो मुझे वो काफ़ी पसंद आता है। तो आप देख सकते हैं मैं बहुत ही अच्छे से इससे निकल आते हैं हेयर, जो मशीनी धागा होता है ना उससे हेयर आ जाते हैं बहुत ही अच्छे से। तो ये देखिए अच्छे से, और मेरे बहुत ही ज़्यादा जो हेयर थे ना, थ्रेडिंग मैंने काफ़ी दिन से बनाई नहीं थी तो उसकी जो ग्रोथ थी बहुत ही ज़्यादा आ गई थी, मेरी Eyebrow बिल्कुल भी अच्छी नहीं दिख रही थी। तो मुझसे एक फ्रेंड ने बोला कि मैम आप Eyebrow, अपने Eyebrow का मतलब थ्रेडिंग का वीडियो जब आप बनाइए तब आप शेयर कीजिए। तो मैंने सोचा जब बोल रहे हैं तो चलिए मैं अपनी Eyebrow तो बनाना है ही है मुझे, क्यों ना मैं शेयर कर दूँ, उनकी रिक्वेस्ट भी थी। तो जिनकी ये रिक्वेस्ट थी मुझे बताना ज़रूर कि आप लोग, आपको वो वीडियो, ये वीडियो अच्छा लगा कि नहीं, और जो बाकी फ्रेंड है वो भी बताएँ कि आप लोगों को समझ में आया कि नहीं, और मैं अपनी Eyebrow अच्छी बनाई हूँ कि नहीं, ये भी आप लोगों को बताना है। तो यहाँ मेरी एक जो थ्रेडिंग थी वो बन गई है, जो छोटे-छोटे हेयर है वो भी मैं धागे की मदद से निकालूंगी अभी धीमे धीमे, क्योंकि क्या होता है ऊपर के पार्ट में तो हम निकाल लेते हैं और जो हमारा नीचे का पार्ट होता है Eyebrow थ्रेडिंग का वो थोड़ा सा नाजुक होता है आई के पास, तो मैं एक एक हेयर करके निकालूंगी। और धागा को मैं घिसला के मतलब, अ, मतलब घिसला के मैं ये जो जैसे कोई नहीं है पकड़ने के लिए तो मैं ऐसे जैसे आपको अभी दिख रहा है ना वैसे मैं निकालूंगी। थोड़ा सा मैं सरका देती हूँ, अपनी फिंगर देख के मुझे मेरे समझ जाइएगा आप। तो जो एक्स्ट्रा हेयर है मैं इसको भी निकाल ले रही हूँ। अब आती है बारी मेरी, ये एक थ्रेडिंग तो बहुत ही अच्छे से बन गई। अब आती है बारी दूसरी थ्रेडिंग की। तो ये मेरी क्या है ना, मेरी एक थ्रेडिंग बहुत ही अच्छी बनती है और एक का थोड़ा सा शेप अलग है, एक का थोड़ा शेप अलग है। तो मैंने जो अभी वाली बनाई है ना तो इसका शेप कुछ अलग रहेगा, थोड़ा सा ये उठी रहती है और मेरी ये Eyebrow थोड़ा सा इसका शेप बहुत ही अच्छा आ जाता है। तो देखिए मैं इसको भी बना रही हूँ, तो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, बहुत ही अच्छे से बन जाते हैं। एक बार कोशिश कीजिएगा मेरे कहने से मशीन वाले धागे से, अगर अपनी खुद बनाइए तो मशीन वाले धागे से बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा होगा। इससे क्या होता है मेरे पेन भी नहीं होते और मैं जब बनाती हूँ तो मेरे मतलब लगता भी नहीं है। और मैं वह वाले धागे से बनाते हैं, Eyebrow वाले धागे से, तो उससे मुझे पेन होता है, इसी वजह से मैं नहीं बनाती और दूसरों की बनाती हूँ मैं उससे वाला यूज़ नहीं करती। तो देखिए मेरे जो थ्रेडिंग थी, जो मेरे हेयर थे वो मैंने काफ़ी साफ मतलब क्लीन कर लिया। तो आप देख सकते हैं कितने धीमे धीमे से मैं बना रही हूँ। और यहाँ पे कोई भी मेरे जो Eyebrow का जो नीचे वाला पार्ट होता है उसको पकड़ने के लिए कोई भी नहीं है, तब भी मैं एक धागे की मदद से बहुत ही आसानी से निकालूंगी। देखना आप, बहुत ही आसानी से निकालूंगी।
और अच्छा से मैं आराम से बनाई हूँ, मैंने ये इस वीडियो को कहीं भी भगाया नहीं है और बिल्कुल आराम से बनाया। जितनी देर मुझे लगती है Eyebrow बनाने में दस मिनट, उतनी देर का ये वीडियो है। कोई भी मैंने इसमें भगाया नहीं है वीडियो। एक एक हेयर आपको दिख रहे होंगे मैंने कैसे निकाले हैं और बहुत ही अच्छा मैंने शेप दिया। फिर मैं लास्ट में पता बनाने के बाद फिर आपको आपको लगेगा हाँ बहुत ही अच्छी Eyebrow मेरी बनी है। और मैं हमेशा अपने हाथों से ही Eyebrow बनाती हूँ। देख सकते हैं पहले कैसी थी अभी कैसे है। अब थोड़ा आता पार्ट नीचे का जो है, अब यहाँ तो कोई पकड़ने वाला है नहीं, तो यहाँ मैं क्या करूँगी, मुझे मतलब हेयर निकालने का टेक है, क्योंकि मैं अपनी Eyebrow बनाती रहती हूँ तो मुझे टेक है कि जो नीचे के यहाँ के बाल होते हैं, ऊपर के पार्ट के तो बन गए जो हम पकड़ते हैं आई के पास, तो इसको मैं जो है ना हल्के हल्के धागे में आप धीमे से फंसाइए और धागे को खींचिए मत, सरका दीजिए। देखिएगा, ये देखिए मैं उसी पार्ट में सरका देती हूँ, ये देखिए तो निकल आता है और पेन भी नहीं होता, जबकि कोई भी पकड़ने वाला नहीं है यहाँ पे। मैं अपने हेयर खुद हटा रही हूँ। तो ये देखिए बहुत ही धीमे धीमे मैं यहाँ हटा रही हूँ, कोई जल्दबाजी से नहीं हटा रही। मैंने पूरा वीडियो आप लोगों के साथ शेयर किया है, कोई भी भगाया नहीं है वीडियो। अगर ये वीडियो ज़रा सा भी आप लोगों को अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पे नहीं हो तो मेरे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब भी कीजिएगा। आप लोगों को ये और बताइएगा मुझे ये वीडियो कैसा लगा। और आप देख सकते हैं बिल्कुल हेयर क्लीन हो गए मेरे। मैं आँखें बंद करके भी आपको दिखा रही हूँ। थोड़ा सा मैं जो जो मेरा मत्था है ना, मत्थे में हेयर हैं तो मैं उसको भी बिल्कुल क्लीन करूँगी, बिल्कुल साफ़ करूँगी। और मैं जब Eyebrow सेट करती हूँ तो मैं मत्थे के भी हेयर को हटाती हूँ, छोटे-छोटे जो रहते हैं ना। इससे क्या होता है ना, जो मत्थे होता है ना बिल्कुल क्लीन हो जाता है, गोरा दिखने लगता है, तो और अच्छी जो Eyebrow है ना वो उभर के दिखती हैं। तो मैं यहाँ पे देख बिल्कुल अपने जो मत्थे पे हैं उसको भी मैंने बिल्कुल क्लीन कर लिया है। जल्दी जल्दी कर रही हूँ क्योंकि मैं बनाती रहती हूँ अपनी थ्रेडिंग, तो मुझे अनुभव है हाथ चलाने का। और यहाँ मेरी Eyebrow बन गई हैं और मैं एक रुमाल हैंगी की मदद से जो हेयर मेरे आ गए हैं फेस पे तो उसको मैंने हटा दिए हैं। अब देखिए मेरी पूरी Eyebrow जो है मेरी बन के रेडी हो गई है। तो आप देख सकते हैं अभी तो मैंने कुछ भी इसमें पेंसिल वेंसिल नहीं चलाई है और काफ़ी हद काफ़ी अच्छी Eyebrow मेरी बन गई, देख सकते हैं कहीं भी हेयर नहीं है मेरे और बहुत ही क्लीन से बन गई। लेकिन मैं सोची थोड़ी पेंसिल चला दूँ तो थोड़ा Eyebrow का शेप और सुंदर दिखेगा, तो मैं वही पेंसिल ले रही हूँ क्योंकि मैं बैठी थी तो वही पेंसिल वहाँ पे रखी थी, तो मैंने ये ज़्यादा महंगी वाली पेंसिल नहीं, बस एक शेप देने के लिए ही मैंने यूज़ की है इसको।
और इतनी अच्छी भी पेंसिल नहीं है, बस हाँ ये काम चलाओ ठीक है। तो यहाँ मैं थोड़ा सा पेंसिल से एक शेप दे के थोड़ा मेरी Eyebrow और आप लोगों को अच्छी दिखने लगेगी। ऐसे ही मैंने जल्दी जल्दी चला ली है और अब देखिए अब बहुत ही अच्छी दिख रही है। अगर मैं कोई अच्छी मतलब क्वालिटी की Eyebrow फील करूँगी तो और अच्छी लगेगी मेरी Eyebrow बन बन गई है तो। लेकिन मैंने एक नॉर्मल पेंसिल से एक शेप ही बस दिया है। तो आप देख सकते हैं यहाँ मेरी Eyebrow बन के बिल्कुल रेडी हो गई हैं और बन के तैयार हो गई हैं। तो आपको मैं अच्छे से दिखा भी देती हूँ, टेढ़ा करके मुँह, सीधा करके मुँह, अच्छे से कि देखिए मेरी ऐसे बनी, पहले कैसी थी अभी कैसी थी। और थोड़ा सा एक्शन करके भी दिखा रही हूँ आप लोगों को कि मेरी Eyebrow बन गई हैं। आप लोगों को कैसी लगी मेरी Eyebrow? थोड़ी थोड़ी मैंने पेंसिल चलाई, ज़्यादा डार्क नहीं चलाई, थोड़ा क्लीन और अच्छा सा दिखे। तो देखिए बन गई। चलिए मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।